तो केवाईसी का स्कोर भी आ चुका है, ट्रेडिंग भी यहाँ पर एवीव टोकन की स्टार्ट हो चुकी है और साथ ही साथ लोगों को टोकन भी रिसीव होना स्टार्ट हो चुका है। और बहुत सारे लोगों ने हंड्रेड डॉलर से लेकर के one thousand dollar, five thousand dollar तक या उससे भी ज़्यादा लोगों ने प्रॉफिट यहाँ पर बुक करना स्टार्ट कर दिया है। बहुत सारे लोगों को बहुत अच्छा अच्छा यहाँ पर प्रॉफिट हुआ है, लेकिन यहाँ पर कुछ प्रॉब्लम्स भी चल रही हैं जिसको लेकर के लगातार मेरे पास मैसेजेस कमेंट्स आ रहे हैं। तो उन सारे सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिलने वाले हैं। सबसे पहले हम आपको जितने भी लोग बांग्लादेश से हैं उनकी जो प्रॉब्लम है उसके बारे में सबसे पहले बात कर लेते हैं। इसके बाद हम लोग जितने भी लोगों को टोकन रिसीव नहीं हुआ है उसके बारे में बात करेंगे और जिनको टोकन रिसीव हुआ है तो उन्हें होल्ड करना चाहिए या सेल कर देना चाहिए, इसके बारे में बात करेंगे। और माइनिंग जितने भी लोगों ने स्टार्ट नहीं की थी तो क्या अभी भी माइनिंग स्टार्ट किया जा सकता है, क्या आगे और लंबे समय तक माइनिंग चलेगी, तो इस पॉइंट के बारे में भी हम लोग बात करेंगे। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले जितने भी लोग बांग्लादेश से हैं तो उनकी केवाईसी का स्कोर साठ से कम आया है, जिसकी वजह से वो टोकन को क्लेम नहीं कर पाए हैं। अब देखिए उनकी केवाईसी का स्कोर साठ से कम इसीलिए आया है क्योंकि उनकी कंट्री में यानी कि बांग्लादेश में ओके एक एक्सचेंज एक्सेसिबल नहीं है, जिसकी वजह से वो अपनी केवाईसी को कंप्लीट नहीं कर पाए। तो देखिए जहां पर भी ओके एक एक्सचेंज एक्सेसिबल नहीं है तो उनके लिए नेक्स्ट राउंड में कुछ अलग प्रोसीजर निकाला जाएगा, तो आपको नेक्स्ट राउंड तक वेट करना पड़ सकता है, यानी कि दो महीने। दो महीने के बाद कुछ नए तरीके से आप लोग अपने टोकन को डेफिनेटली क्लेम कर पाएंगे। तो अभी थोड़ा सा आप लोग को पेशेंस बनाकर चलना है, यानी कि अभी तो क्लेम नहीं कर पाएंगे, लेकिन हाँ नेक्स्ट राउंड में डेफिनेटली आप अपने टोकन को क्लेम कर सकते हैं जहां पर भी ओके एक एक्सचेंज एक्सेसिबल नहीं है। तो ठीक है, ये बात हो गई। अब बात करते हैं जितने भी लोगों को टोकन रिसीव नहीं हुआ है तो उनको क्या करना है। अब देखिए मेरे पास दो अकाउंट है, एक है मेन अकाउंट जिसमें मेरे पास बहुत सारे टोकन्स है और एक है मेरे भाई का अकाउंट जिसमें थोड़े से कम टोकन है। तो जो मेन उसमें मेरे पास अभी तक टोकन रिसीव नहीं हुआ है, हम आपको लाइव दिखा भी देते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरे पास अभी तक टोकन रिसीव नहीं हुआ है और ये मेन अकाउंट वाला है, और जो मेरा एक और अकाउंट है उसमें टोकन रिसीव हो चुका है जिसमें थोड़ा कम टोकन है। तो देखिए यहाँ पर जो डिस्ट्रीब्यूशन चल रहा है वो काफी ज्यादा स्लो चल रहा है। हम आपको अभी दिखा देते हैं कि टोटल कितने ट्रांजेक्शन अभी तक कंप्लीट हुए हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि टोटल जो एड्रेस है यानी कि होल्डर्स जो यहाँ पर है वो फिफ्टी थाउजेंड यानी कि पचास हजार से थोड़ा सा ज्यादा, और जो यहाँ पर ट्रांजेक्शन हुआ है वो फिफ्टी सेवन थाउजेंड लगभग फिफ्टी एट थाउजेंड के करीब में, जबकि यूजर्स काफी ज्यादा है। तो हो सकता है कि एक दिन या दो दिन लग जाए टोकन रिसीव होने में, यानी कि सारे लोगों को टोकन रिसीव होने में यहाँ पर टाइम लग सकता है, क्योंकि यहाँ पर आप खुद ही देख सकते हैं कि ट्रांजैक्शन काफ़ी ज़्यादा स्लो हो रही है। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं कि हमें होल्ड करना चाहिए या सेल करना चाहिए। देखिए जितने भी लोगों को टोकन रिसीव हो चुका है तो वो सारे लोग ये जो प्राइस अभी चल रही है ज़ीरो पॉइंट वन डॉलर या इससे ऊपर, तो आप लोग सेल कर सकते हैं, क्योंकि जैसे जैसे टाइम बीतेगा तो लोगों के पास टोकन आता ही जाएगा और लोग प्रॉफिट बुकिंग करेंगे ही करेंगे। तो यहाँ पर जो टोकन की प्राइस है वो अभी नीचे जाएगी, लगातार अभी घटेगी ही घटेगी। तो इसीलिए अभी सेल करना सही होगा, प्रॉफिट बुक करना ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि आपको पर मंथ टोकन मिलता ही रहेगा। फर्स्ट टाइम में तो मैक्सिमम जो अनलॉक होगा वो थर्टी परसेंट ही होगा, अगर जिनका केवाईसी का स्कोर नाइन्टी परसेंट से ऊपर आता है तो। इसीलिए मिनिमम सत्तर परसेंट या उससे ज़्यादा आपके पास होल्डिंग रहेगी ही रहेगी, जो कि पर मंथ आपका अनलॉक होगा, जिससे आप सेल करके अगर प्राइस बढ़ती है तो आप इजिली सेल कर सकते हैं और अच्छा प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। लेकिन प्राइस घटने के चांसेस यहाँ पर ज़्यादा है, तो अगर आपके पास टोकन है तो आप सेल करके प्रॉफिट यहाँ पर बुक कर सकते हैं। और जितने भी लोगों को टोकन मान लीजिए कल रिसीव होता है तो कल अगर प्राइस इसी रेंज में चलती है तो उस टाइम में भी आप सेल कर सकते हैं, यानी कि जीरो पॉइंट वन डॉलर या इसके आसपास रहता है तो अच्छी प्राइस है, इस प्राइस पर सेल करके आपको बाहर निकल जाना चाहिए अभी के लिए। ठीक है, ये चीज़ आपको समझ में आ जाएगी। अब यहाँ पर हम लोग ये समझ लेते हैं कि जितने भी लोगों ने माइनिंग स्टार्ट नहीं की है तो क्या वो अभी भी माइनिंग स्टार्ट कर सकते हैं। तो देखिए माइनिंग की बात करें तो माइनिंग अभी भी यहाँ पर चल रही है, लेकिन ये कंफर्म नहीं है कि आने वाले टाइम में भी यहाँ पर माइनिंग चलेगी ही चलेगी। लेकिन क्योंकि अभी भी माइनिंग चल रही है तो आप इसे डाउनलोड करके अपनी माइनिंग को स्टार्ट कर सकते हैं और जो सेकेंड राउंड होगा उसमें आप अपनी केवाईसी को कंप्लीट करके टोकन को क्लेम कर सकते हैं, यानी कि Airdrop आप भी रिसीव कर सकते हैं। चांसेस यहाँ पर अच्छे खासे हैं, तो आप डाउनलोड जरूर करें क्योंकि मौका तो है। जाहिर सी बात है कॉइन आपके पास कम आएगा लेकिन कुछ भी आएगा जरूर आपके पास, तो आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो सारी अपडेट मैंने अच्छे तरीके से आपके साथ शेयर करने की कोशिश की है। अब देखिए जैसे जैसे अपडेट्स आ रहे थे या जो भी चीज़ें हो रही थी वो लगातार हम आपके साथ Telegram और Twitter पर शेयर कर रहे थे, सारी चीज़ें मैंने आप लोगों के साथ यहाँ पर शेयर की है। तो इसीलिए हम हमेशा कहते हैं कि आप लोग Telegram Twitter को ज्वाइन जरूर कर लीजिए। अब देखिए यहाँ पर मैंने केवाईसी का स्कोर जो है, यानी कि कितना स्कोर आएगा तो कितना आपका अनलॉक होगा, वो सारा कुछ मैंने यहाँ पर शेयर किया हुआ है। तो आप लोग Twitter पर फॉलो जरूर कर लीजिएगा। कोई भी प्रॉब्लम या कोई भी कंफ्यूजन आती है तो कमेंट सेक्शन में आप कमेंट भी कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में।